Books That Speak में आप सभी का स्वागत है बड़े भाई साब बहुत पढ़ते है और छोटे भाई से भी वही अपेक्षा रखते है छोटा भाई खेल में मस्त और पढ़ने से को सो दूर भागता है बावजूद इसके बड़े भाई साब फेल हो जाते है और छोटा भाई पास एक ऐसी कहानी जो सन 1936 में लिखी गई थी पर आज भी उतनी ही प्रासंगिक है पढ़ोगे, लिखोगे, बनोगे नवाब, खेलोगे, कूदोगे, बनोगे खराब ये सहित रटामार, कठोर अनुशासन और सुन्दर लिखावट के मिथक को तोड, खेल के महत्व को रेखांकित करती है प्रेमचन की ये सुन्दर कहानी बड़े भाई साब कहानी लिखी है मुन्शी प्रेमचन जीने चित्रांकन स्वाथी साम्बसिवं कहानी प्रकाशित की है स्टोरी वीवर कम्यूनिटी कहानी का वाचन असावरी दोशी मेरे भाई साब मुझसे पात साल बड़े थे लेकिन केवल तीन दर्जे आगे उन्होंने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था लेकिन तालीम जैसे महत्व के मामले में वो जल्दबाजी से काम लेना पसंद ना करते थे इस भावना की बुनियाद खूब मजबूर डालना चाहते थे जिस पर आलीशान महल बन सके एक साल का काम दो साल में करते थे कभी-कभी तीन साल भी लग जाते थे बुनियाद ही पुक्ता न हो तो मकान कैसे पायदार बने मैं छोटा था वो बड़े थे मेरी उम्र नौ साल की थी वो चौदा साल के थे उन्हें मेरी तंबी और निगरानी का पूरा जन्मसिद्ध अधिकार था और मेरी शालिनता इसी में थी कि उनके हुक्म को कानून समझू वो स्वभाव से बड़े अध्ययन शिल थे हरदम किताब खोले बैठे रहते और शायद दिमाप को आराम देने के लिए कभी कापी पर, कभी किताब के हशियों पर चिडियों, कुटों, बिल्लियों की तस्वीरे बनाया करते थे कभी कभी एक ही नाम या शब्द या वाक्य दस-बीस बार लिख डालते कभी एक शेर को बार-बार सुन्दर अक्षर में नकल करते कभी ऐसी शब्द रचना करते जिसमें न कोई अर्थ होता, न कोई सामन जस्य मसलन एक बार उनकी कापी पर मैंने ये इबारत देखी स्पेशल, अमीना, भायो-भायो, दरसल, भाई-भाई, राधेश्याम, श्रीयूत राधेश्याम एक गंटे तक इसके बाद एक आदमी का चहरा बनाऊवा था मैंने चेश्टा की कि इस पहेली का कोई अर्थ निकालू लेकिन असफल रहा और उनसे पूछने का साहस न हुआ वो नवी जमात में थे, मैं पाचवी में उनकी रचनाओं को समझना मेरे लिए छोटा मूँ बड़ी बाती मेरा जी पढ़ने में बिलकुल न लगता था एक घंटा भी किताब लेकर बैठना पहाड था मौका पाते ही होस्टिल से निकल कर मैदान में आ जाता और कभी कंकरिया उच्छालता कभी कागज की तितलिया उड़ाता और कही कोई साथ ही मिल गया तो पूछना ही क्या कभी चार दीवारी पर चड़कर नीचे कूद रहे है कभी फाटक पर सवार उसे आगे पीछे चलाते हुए मोटर कार का आनन्द उठा रहे है लेकिन कमरे में आते ही भाई सहाब का रओद्र रूप देखकर प्राण सूख जाते उनका पहला सवाल होता कहा थे? हमेशा यही सवाल इसी ध्वनी में पूछा जाता था और इसका जवाब मेरे पास केवल मौन था नजाने मूँ से ये बात क्यों न निकल थी कि जरा बाहर खेल रहा था मेरा मौन कह देता था कि मुझे अपना अपराद स्वीकार है और भाई साब के लिए इसके सिवा और कोई इलाज न था कि सनेह और रोश से मिले हुए शब्दों में मेरा सतकार करे इस तरह अंग्रेजी पढ़ोगे तो जिन्दगी भर पढ़ते रहोगे और एक हर्फ न आएगा अंग्रेजी पढ़ना कोई हसी खेल नहीं है कि जो चाहे पढ़ ले नहीं एरा गैरा नत्तु खेरा सभी अंग्रेजी की विद्वान हो जाते यहां राद दिन आखे फोडनी पढ़ती है और खून जलाना पढ़ता है तब कही ये विधा आती है और आती क्या है हाँ कहने को आ जाती है बड़े बड़े विद्वान भी शुद्ध अंग्रेजी नहीं लिख सकते बोलना तो दूर रहा और मैं कहता हूँ तुम कितने घोंगा हो कि मुझे देखकर भी सबक नहीं लेते मैं कितनी महनत करता हूँ तुम अपनी आखों देखते हो अगर नहीं देखते जो ये तुम्हारी आखों का कसूर है तुम्हारी बुद्धी का कसूर है इतने मेले तमाशे होते है मुझे तुमने कभी देखने जाते देखा है रोज ही क्रिकेट और हौकी मैच होते है मैं पास नहीं फटकता हमेशा पढ़ता रहता हूँ उस पर भी एक-एक दरजे में दो-दो-तीन-तीन साल पढ़ा रहता हूँ फिर तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यू खेल-कूद में वक्त गवा कर पास हो जाओगे मुझे दो या तीन साल लगते है तुम उम्र भर इसी दरजे में पढ़े सड़ते रहोगे अगर तुमे इस तरह उम्र गवानी है तो बहतर है घर चले जाओ और मजे से गुल्ली डंडा खेलो दादा की गाड़ी कमाई के रुपए क्यों बरबात करते हो मैं ये लताड सुनकर आसू बहाने लगता जवाब ही क्या था अपरा तो मैंने किया लताड कौन सहे भाई साब उपतेश की कला में निपुण थे ऐसी ऐसी लगती बाते कहते ऐसे ऐसे सुकती बान चलाते कि मेरे जिगर के टुकडे टुकडे हो जाते और हिम्मत छूट जाती इस तरह जान तोड़ कर मेहनत करने की शक्ती मैं अपने में न पाता था और उस निराशा में जरा देर के लिए मैं सोचने लगता क्यों नो घर चला जाऊं जो काम मेरे बूते के बाहर है उसमें हाथ डाल कर क्यों अपनी जिन्दगी खराब करूं मुझे अपना मूर्ख रहना मन्जूर था लेकिन उतनी मेहनत मुझे तो चक्कर आ जाता था लेकिन घंटे दो घंटे बाद निराशा के बादल फट जाते और मैं इरादा करता कि आगे से खूब जी लगा कर पड़ूंगा चटपट एक टाइम टेबल बना डालता बिना पहले से नक्षा बनाए बिना कोई स्कीम तैयार किये काम कैसे शुरू करूं टाइम टेबल में खेल कूद की मद बिलकुल उड़ जाती प्रातक कालोटना छे बजे मुहा धो नाश्ता कर पड़ने बैट जाना छे से आठ तक अंग्रेजी आठ से नौ तक हिसाब नौ से साड़े नौ तक इतिहास फिर भोजन और स्कूल साड़े तिन बजे स्कूल से वापस होकर आधा घंटा आराम चार से पाच तक भूगोल पाच से चह तक ग्रामर आधा घंटा होस्टल के सामने टहलना साड़े छे से साथ तक अंग्रेजी कंपोजीशन फिर भोजन करके आठ से नौ तक अनौद नौ से दस तक हिंदी दस से ग्यारा तक विविध विशे फिर विश्राम मगर टाइम टेबल बना लेना एक बात है उस पर अमल करना दूसरी बात पहले ही दिन से उसकी अवहेलना शुरू हो जाती मैदान की वो सुखद हरियाली हवा के वो हलके हलके जोके फुटबाल की वो उचलकूद कबड़ी के वो दाओ घात बाली बाल वो तेजी और फूर्ती मुझे अज्ञात और अनिवार्य रूप से खीच ले जाती और वहाँ जाते ही मैं सब कुछ बूल जाता वो जान लेवा टाइम टेबल वो आग फोड पुस्त के किसी की याद न रहती और फिर भाई साब को नसिहत और फजिहत का अवसर मिल जाता मैं उनके साये से भागता उनकी आखों से दूर रहने की चेश्टा करता कमरे में इस तरह दबे पावाता कि उन्हें खबर न हो उनकी नजर मेरी ओर उठी और मेरे प्राण निकले हमेशा सिर पर एक नंगी तलवार सी लटकती मालूम होती फिर भी जैसे मौत और विपत्ती के बीच में भी आदमी मोह और माया के बंधन में जकड़ा रहता है मैं फटकार और गुडकियां खाकर भी खेल कूत का तिरसकार न कर सकता सालाना इम्तहान हुआ भाई साब फेल हो गए मैं पास हो गया और दरजे में प्रथम आया मेरे और उनके बीच केवल दो साल का अंतर रह गया जी में आया भाई साब को आड़े हाथो लू आपकी वो घोर तपस्या कहा गई मुझे देखिये मजे से खेलता भी रहा और दरजे में आवल भी हूँ लेकिन वो इतने दुखी और उदास थे कि मुझे उनसे दिली हमदर्दी हुई और उनके घाव पर नमक छिडगने का विचार ही लज्जास्पत जान पड़ा हाँ अब मुझे अपने उपर कुछ अभिमान हुआ और आत्मसम्मान भी बढ़ा भाई साप का वो रोब मुझ पर न रहा आजादी से खेल कूद में शरीक होने लगा दिल मजबूत था अगर उन्होंने फिर मेरी फजीहत की तो साफ कह दूँगा आपने अपना खुन जला कर कौन सा तीर मार लिया मैं तो खेलते कूदते दर्जे में अवल आ गया जबान से ये हेकडी जताने का साहस न होने पर भी मेरे रंगढ़ंग से साफ जाहिर होता था कि भाई साप का वो आतंक अब मुझ पर नहीं है भाई साप ने इसे भाप लिया उनकी सहज बुद्धी बड़ी तीवर थी और एक दिन जब मैं भोर का सारा समय गुली डंडे की भेट करके ठीक भोजन के समय लोटा तो भाई साप ने मानो तलवार खीचली और मुझ पर तूट पड़े देखता हूँ इस साल पास हो गए और दरजे में अवल आ गए तो तुम्हें दिमाग हो गया है मगर भाई जान घमन तो बड़े-बड़े का ही नहीं रहा तुम्हारी क्या हस्ती है कितिहास में रावन का हाल तो पढ़ा ही होगा उसके चरितर से तुमने कौन सा उपदेश लिया या यूँ ही पढ़ गए महज इमतहान पास कर लेना कोई चीज नहीं असल चीज है बुद्धी का विकास जो कुछ पढ़ो उसका अभिप्राय समझो रावन भू मंडल का स्वामी था ऐसे राजाओं को चक्रवर्ती कहते है आजकल अंग्रेजों के राज्य का विस्तार बहुत बढ़ा हुआ है पर इन्हें चक्रवर्ती नहीं कह सकते संसार में अनेको राश्ट्र अंग्रेजों का अधिपत्य स्वीकार नहीं करते बिल्कुल स्वाधीन है रावन चक्रवर्ती राजा था संसार के सभी महिप उसे कर देते थे बड़े बड़े देवता उसकी गुलामी करते थे आग और पानी के देवता भी उसके दास थे मगर उसका अंत क्या हुआ घमंड ने उसका नामो निशान तक मिटा दिया कोई उसे एक चिल्लू पानी देने वाला भी न बचा आदमी जो कू कर्म चाहे करे पर अभिमान न करे इतराये नहीं अभिमान किया और दीन दुनिया से गया शैतान का हाल भी पढ़ा ही होगा उसे ये अभिमान हुआ था कि इश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं अंत में ये हुआ कि स्वर्ग से नरक में धकेल दिया गया शाहे रूम ने भी एक बार एहंकार किया था भीक मांग मांग कर मर गया तुमने तो अभी केवल एक धरजा पास किया है और अभी से तुम्हारा सिर्फिर गया तब तो तुम आगे बढ़ चुके ये समझ लो कि तुम अपनी महनत से नहीं पास हुए अंधे के हाथ बटेर लग गई मगर बटेर केवल एक बार हाथ लग सकती है बार बार नहीं कभी कभी गुली डंडे में भी अंधा चोट निशाना पढ़ जाता है उससे कोई सफल खिलाडी नहीं हो जाता सफल खिलाडी वो है जिसका कोई निशान खाली न जाए मेरे फेल होने पर न जाओ मेरे दरजे में आओगे तो दातो पसीना आ जाएगा जब अलजबरा और जामेटरी के लोहे के चने चबाने पढ़ेंगे न और इंगलिस्तान का इतिहास पढ़ना पढ़ेगा बाच्चाहों के नाम याद रखना आसान नहीं आठ आठ हेन्री ही गुजरे है कौन सा कांड किस हेन्री के समय हुआ क्या ये याद कर लेना आसान समझते हो हेन्री सात्वे की जगा हेन्री आठवा लिखा और सब नंबर गायब सफा चट सीफर भी न मिलेगा सीफर भी हो किस ख्याल में दरजनों तो जेम्स हुए है दरजनों विल्यम कोडियों चाल्स दिमाग चक्कर खाने लगता है आन्धी रोग हो जाता है इन अभागों को नाम भी न जुडते थे एक ही नाम के पीछे दोयम, सोयम, चहारूम, पंजुम लगाते चले गए मुझसे पूचते तो दस लाख नाम बता देता और जामेट्री तो बस खुदा की पना अ, ब, ज, की जगा अ, ज, ब, लिख दिया और सारे नुम्बर कड़ गए कोई इन निर्दई मुम्ताहिनों से नहीं पूचता कि आखिर अ, ब, ज, और अ, ज, ब में फर्क क्या है और व्यर्थ की बात के लिए क्यों छात्रों का खून करते हो दाल भाद रोटी खाई या भाद दाल रोटी खाई इसमें क्या रखा है मगर इन परिक्षकों को क्या परवा वो तो वही देखते है जो पुस्तक में लिखा है चाहते है कि लड़के अक्षर अक्षर रट डाले और इसी रटंत का नाम शिक्षा रख छोड़ा है और आखिर इन बे सिर पैर की बातों के पड़ने से क्या भादा इस रेखा पर वो लंब गिरा दो तो आधार लंब से दुगना होगा पूछिए इससे प्रयोजन दुगना नहीं चोगना हो जाए या आधा ही रहे मेरी बला से लेकिन परिक्षा में पास होना है तो ये सब खुराफात याद करनी पड़ेगी कह दिया समय की पाबंदी पर एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम ना हो अब आप कापी सामने खोले नह होने लगता है और उसके कारोबार में उन्नती होती है लेकिन इस जरासी बात पर चार पन्ने कैसे लिखे जो बात एक वाक्य में कही जा सके उसे चार पन्ने में लिखने की क्या ज़रूरत है मैं तो इसे हिमाकत समझता हूँ ये तो समय की किफायत नहीं बलकि उसका दुरूपयोग है कि व्यर्थ में किसी बात को ठूस दिया हम चाहते हैं आदमी को जो कुछ कहना हो चट पट कह दे और अपनी राह ले मगर नहीं आपको चार पन्ने रंगने पड़ेंगे चाहे जैसे लिखिए और पन्ने वो भी पूरे फुल्सके पाकार के ये चातरों पर अत्याचार नहीं तो और क्या है अनर्थ तो ये है कि कहां जाता है संग्षेप में लिखो समय की पाबंदी पर संग्षेप में एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम न हो ठीक है? संग्षेप में चार पन्ने हुए नहीं, शायद 100-200 पन्ने लिखवाते तेज भी दोडिये और धीरे-धीरे भी है उल्टी बातिया नहीं बालक भी इतनी सी बात समझ सकता है लेकिन इन अध्यापकों को इतनी तमीज भी नहीं उस पर दावा है कि हम अध्यापक है मेरे दरजे में आओगे लाला तो ये सारे पापड बेलने पड़ेंगे और तब आटे दाल का भाव मालूम होगा इस दरजे में अवल आ गए हो तो जमीन पर पाव नहीं रखते इसलिए मेरा कहना मानिये लाख फेल हो गया हूँ मैं लेकिन तुमसे बढ़ा हूँ संसार का मुझे तुमसे ज्यादा अनुभव है जो कुछ कहता हूँ उसे गिरह बांदिये नहीं पचताएगा स्कूल का समय निकट था नहीं इश्वर जाने ये उपदेश माला कब समाप्त होती भोजन आज मुझे निस्वाज सा लग रहा था जब पास होने पर ये तिरसकार हो रहा है तो फेल हो जाने पर तो शायद प्राण ही ले लिये जाए भाई साब ने अपने दरजे की पढ़ाई का जो भयंकर चित्रखीचा था उसने मुझे भैभीत कर दिया कैसे स्कूल छोड़कर घर नहीं भागा यही ताज्यूब है लेकिन इतने तिरसकार पर भी पुस्तकों में मेरी अरुची जो की त्यो बनी रही खेलकूत का कोई अवसर हाथ से न जाने देता पढ़ता भी था मगर बहुत कम बस इतना की रोज का टास्क पूरा हो जाए और दर्जे में जलील न होना पड़े अपने उपर जो विश्वास पैदा हुआ था वो फिर लुप्त हो गया और फिर चोरो कासा जीवन कटने लगा फिर साला ना इमतहान हुआ और कुछ ऐसा सयोंग हुआ कि मैं फिर पास हुआ और भाई साब फिर फेल हो गए मैंने बहुत मेहनत तो न की पर न जाने कैसे दर्जे में अवल आ गया मुझे खुद अचरज हुआ भाई साब ने प्राणान तक परिश्रम किया था कोर्स का एक एक शब्द चाट गए थे दस बजे रात तक इधर चार बजे भोर से उभर छे से साढ़े नौ तक स्कूल जाने के पहले मुद्रा कांती हीन हो गई थी मगर बेचारे फेल हो गए मुझे उन पर दया आती थी नतीजा सुनाया गया तो वो रो पड़े और मैं भी रोने लगा अपने पास होने वाली खुशी आधी हो गई मैं भी फेल हो गया होता तो भाई साब को इतना दुख न होता लेकिन विधी की बात कौन टाले मेरे और भाई साब के बीच में अब केवल एक दर्जे का अंतर और रह गया मेरे मन में एक कुटिल भावना उदय हुई की कई ही भाई साब एक साल और फेल हो जाए तो मैं उनके बराबर हो जाऊ फिर वो किस आधार पर मेरी फजियत कर सकेंगे लेकिन मैंने इस कमीने विचार को दिल से बलपूरवक निकाए डाला आखिर वो मुझे मेरे हित के विचार से ही तो डाटते है मुझे उस वक्त अप्रिय लगता है अवश्य मगर ये शायद उनके उपदेशों का ही असर हो कि मैं दना दन पास होता जाता हूँ और इतने अच्छे नमरों से अब भाई साब बहुत कुछ नर्म पड़ गए थे कई बार मुझे डाटने का अवसर पाकर भी उन्होंने धीरत से काम लिया शायद अब वो खुद समझने लगे थे कि मुझे डाटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा या रहा तो बहुत कम मेरी स्वच्चन्दता भी बढ़ी मैं उनकी सहिश्णुता का अनुचित लाभ उठाने लगा मुझे कुछ ऐसी धारणा हुई कि मैं तो पास हो ही जाऊंगा पढ़ू या न पढ़ू मेरी तकदीर बलवान है इसलिए भाई साब के डर से जो थोड़ा बहुत पढ़लिया करता था वो भी बंद हुआ मुझे कनकवे उडाने का नया शौक पैदा हो गया था और अब सारा समय पतंग बाजी की ही भेट होता था फिर भी मैं भाई सहाब का अदब करता था और उनकी नजर बचा कर कनकवे उडाता था मांजा देना, कन्ने बानना पतंग टूर्नमेंट की तैयारिया आदीस समस्याए अब गुपतो रूप से हल की जाती थी भाई साब को ये संदेह न करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी नजरों से कम हो गया है एक दिन संध्या समय होस्टल से दूर मैं एक कनकवा लूटने बेतहाशा दोडा जा रहा था आखे आसमान की ओर थी और मन उस आकाश गामी पथिक की ओर जो मंद गती से जूमता पतन की ओर चला जा रहा था मानो कोई आत्मा स्वर्ग से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ग्रहन करने जा रही है बालकों की एक पूरी सेना लग गई और जाड़दार बास लिए उनका स्वागत करने को दोड़ी आ रही थी किसी को अपने आगे पीछे की खबर न थी सभी मानों उस पतन के साथ ही आकाश में उड रहे थे जहां सब कुछ समतल है न मोटर कारे है न ट्राम न गाडिया सहसा भाई साब से मेरी मुठभेड हो गई जो शायद बाजार से लोट रहे थे उन्होंने वही मेरा हाथ पकड़ लिया और उग्र भाव से बोले इन बाजारी लॉंडों के साथ धेले के कनकववे के लिए दोड़ते तुम्हें शरम नहीं आती तुम्हें इसका भी कुछ लिहाज नहीं कि अब नीची जमात में नहीं हो बलकि आठवी जमात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दरजा नीचे हो आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजिशन का ख्याल करना चाहिए एक जमाना था कि लोग आठवा दरजा पास करके नायब तहसिलदार हो जाते थे मैं कितने ही मिड लचियों को जानता हूँ जो आज अवल दरजे की डिप्टी मजिस्ट्रेट या सुप्रिटेंडेंट है कितने ही आठवी जमात वाले हमारे लीडर और समाचार पत्रों के संपादक है बड़े बड़े विद्वान उनकी मातहती में काम करते है और तुम उसी आठवे दरजे में आकर बाजारी लॉंडों के साथ कनकवे के लिए दोड रहे हो मुझे तुम्हारी इसका मकली पर दुख होता है तुम जहीन हो इसमें शक नहीं लेकिन वो जेहन किस काम का जो हमारे आत्म गौरों की हत्या कर डाले तुम अपने दिन में समझते होंगे मैं भाई साब से महज एक दरजा नीचे हूँ और अब उन्हें मुझे को कुछ कहने का हक नहीं है लेकिन ये तुम्हारी गलती है मैं तुमसे पात साल बड़ा हूँ और चाहे आज तुम मेरी ही जमात में आ जाओ और परिक्षकों का यही हाल है तो निस संदेह अगले साल तुम मेरे समकक्ष हो जाओगे और शायद एक साल बात तुम मुझसे आगे निकल जाओ लेकिन मुझ में और तुम में जो पात साल का अंतर है अरे उसे तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता मैं तुम से पात साल बड़ा हूँ और हमेशा रहूंगा मुझे दुनिया का और जिंदगी का जो तजुर्बा है तुम उसकी बराबरी नहीं कर सकते चाहे तुम M, D, F, L, D क्यों न हो जाओ समझ किताबे पढ़ने से नहीं आती है हमारी अम्मा ने कोई दर्जा पास नहीं किया और दादा भी शायद पाचवी छटी जमात के आगे नहीं गए लेकिन हम दोनों चाहे सारी दुनिया की विद्ध्या पढ़ ले अम्मा और दादा को हमें समझाने और सुधारने का अधिकार हमेशा रहेगा केवल इसलिए नहीं कि वे हमारे जनम दाता है बल्कि इसलिए कि उन्हें दुनिया का हमसे ज्यादा तजुर्बा है और रहेगा अम्रिका में किस तरह की राज्य विवस्था है और आठवे हिंडरी ने कितने विवाह किये और आकाश में कितने नक्षत रहे ये बाते चाहे उन्हें ना मालूम हो लेकिन हजारों ऐसी बाते हैं जिनका ग्यान उन्हें हमसे और तुमसे ज्यादा दैव ना करे आज मैं बीमार हो जाऊं तो तुम्हारे हात पाव फुल जाएंगे दादा को तार देने के सिवा तुम्हें और कुछ न सुझेगा लेकिन तुम्हारी जगा पर दादा हो तो किसी को तार न दे न घबराए न बद हवास हो पहले खुद मरच पहचान कर इलाज करेंगे उसमें सफल ना हुए तो किसी डॉक्टर को बिलाएंगे बिमारी तो खेर बड़ी चीज है हम तुम तो इतना भी नहीं जानते कि महने भर का खर्च महने भर कैसे चले जो कुछ दादा भीजते है उसे हम 20-22 तक खर्च कर डालते है और पैसे पैसे को महताज हो जाते है नाश्ता बंध हो जाता है धोबी और नाई से मूँ चुराने लगते है लेकिन जितना आज हम और तुम खर्च कर रहे है उसके आधे में दादा ने अपनी उम्र का बड़ा भाग इज़त और नेक नामी के साथ निबाया है और एक कुटुम्ब का पालन किया है जिसमें सब मिलाकर नौ आदमी थे अपने हेडमास्टर साहब को ही देखो एमे है की नहीं और यहां के एमे नहीं आक्सफ़र्ड के एक हजार रुपये पाते है लेकिन उनके घर इंतजाम कौन करता है उनकी बूड़ी माँ हेडमास्टर साहब की डिगरी यहां आकर बेकार हो गई पहले खुद घर का इंतजाम करते थे खर्च पुरा न पढ़ता थ करतदार रहते थे जब से उनकी माता जी ने प्रबंध अपने हाथ में ले लिया है जैसे घर में लक्षमी आ गई है तो भाईजान ये गुरूर दिल से निकाल डालो कि तुम मेरे समीप आ गए हो और अब स्वतंत्र हो मेरे देखते तुम बे राह नहीं चल पाओगे अगर तुम यू न मानोगे तो मैं थपड़ दिखा कर बोलते है भाई साब इसका प्रयोग भी कर सकता हूँ मैं जानता हूँ तुम्हें मेरी बाते जहर लग रही है मैं उनकी इस नई युक्ती से नतमस्तक हो गया मुझे आज सचमुच अपनी लगुता का अनुभव हुआ और भाई साब के प्रती मेरे मन में श्रद्धा उत्पन्न हुई मैंने सजल आखो से कहा हरगिज नहीं आप जो कुछ फर्मा रहे है वो बिल्कुल सच है और आपको कहने का अधिकार है भाई साब ने मुझे गले लगाया और बोले मैं कनकवे उड़ाने को मना नहीं करता मेरा जी भी लल चाता है लेकिन क्या करू खुद बे राह चलू तो तुमारी रक्षा कैसे करू ये करतव्य भी तुम मेरे सिर पर है संयोग से उसी वक्त एक कटा हुआ कनकवा हमारे उपर से गुजरा उसकी डोर लटक रही थी लड़कों का एक गोल पीछे-पीछे दोड़ा च कैसी लगी ये इतनी प्यारी सी कहानी ऐसी और बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए बुक्स दाट स्पीक ये हमारे चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और बहुत सारे अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल्स पर हमारी वेबसाइट है www.booksthatspeak.com मिलते हैं झाल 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 झाल